पॉइंटर जीएस की तरफ से नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यूपी ट्रिपल एसएससी द्वारा करवाई जा रही मंडी परिषद की जो परीक्षा है वो आपकी तीस मई को है। अब हम टाइम हम लोगों के पास बिल्कुल भी नहीं बचा है, सिर्फ तीन दिन का टाइम बचा है। इसलिए मैंने उन प्रश्नों को छांटा है जो यूपी ट्रिपल एसएससी द्वारा करवाई जा रही मंडी परिषद की परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। तो आप इन पूरे प्रश्नों को अच्छे से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा और इनमें से पाँच से सात प्रश्न आपके दोबारा आने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो इस इस पूरे वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा। इसका पीडीएफ भी जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप इसको भी अपना डाउनलोड करके इन प्रश्नों को अच्छे से ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं हम लोग अपना पहला प्रश्न। गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका कौन थी? तो गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका थी प्रभावती गुप्ता। गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका प्रभाव प्रभावती गुप्ता थी और ये गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी और इनका जो विवाह हुआ था वो वाकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय से हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं कौन सा है हम लोगों का। सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो सिंधु सभ्यता में जो घोड़े की हड्डियां हैं वो सुरकोटदा से प्राप्त हुई हैं। सुरकोटदा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ से घोड़े की अस्थियां तथा एक अनोखी कब्रगाह के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। आगे का प्रश्न देखते हैं। कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? तो कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन जो था वो थानेश्वर का शासक था। हर्षवर्धन हिं, अंतिम हिंदू सम्राट था जिसने पंजाब छोड़ के शेष समस्त उत्तरी भारत पर राज्य किया था। हर्षवर्धन जो था 606 ईस्वी में थानेश्वर के सिंहासन पर बैठा था, था बैठा था तथा बाद में इसने कन्नौज को अपनी राजधानी बना लिया था। आगे के प्रश्न की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। अकबरनामा के प्रसिद्ध लेखक कौन थे? तो अकबरनामा के प्रसिद्ध लेखक हैं अबुल फजल। अकबरनामा अबुल फजल द्वारा लिखी गई है और इस, और इसके कितने भाग हैं? इसके तीन भाग हैं। पहला भाग है आईने अकबरी, दूसरा नाम दूसरा भाग है अकबरनामा और पहले भाग में अमीर तैमूर से लेकर हुमायूं तक मुगल शासकों के इतिहास का वर्णन किया गया है तथा दूसरे और तीसरे भाग में 1602 ईस्वी तक बादशाह अकबर के इतिहास का वर्णन किया गया है। दोस्तों इन प्रश्नों को आप लोग अच्छे से देखते हुए चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पाँच से सात प्रश्न इसमें से आपके पक्के तौर पे आएंगे। अगला प्रश्न, किसके शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था? तो इसका हमारा आंसर है बी, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में जो है इब्न बतूता 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था। यह मोरक्को का निवासी था और इसका मूल नाम था शेख फतेह अबुल अब्दुल या अब्दुल मोहम्मद बिन बतूता। मोहम्मद तुगलक ने उसे दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था और 1342 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक अपना राजदूत बनाकर अपना राजदूत बनाकर इसको जो है चीन भेजा था। इसने अपने यात्रा वृत्तांत को रिहेला में लिपिबद्ध भी किया है। आगे के प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता बना? ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन इनमें से अवध के कृषक आंदोलन का नेता बना। तो इसका जो हमारा आंसर है वो है आंसर ए, बाबा रामचंद्र। अवध के कृषक आंदोलन के नेता बाबा रामचंद्र थे। ये मूलतः महाराष्ट्र के रहने वाले थे। इन्होंने जमींदारी के विरुद्ध अवध के किसानों को संगठित करने के लिए पहल की थी। ये संन्यासी वेश में रहकर सभाएं आयोजित करने लगे थे। रामचरितमानस के पाठ द्वारा किसानों को जागृत एवं संगठित करते थे और इन्हीं के प्रयासों से अक्टूबर 1920 में प्रतापगढ़ में एक समानांतर संगठन अवध किसान सभा का गठन भी किया गया था। याद रखिएगा कि अवध किसान सभा का गठन अक्टूबर 1920 में प्रतापगढ़ में किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों हम लोग। 1916 1916 का लखनऊ समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने जो है इसका नंबर आंसर ए होगा मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। सूरत अधिवेशन 1906 में कांग्रेस का विभाजन हो गया था और ये 1916 तक बना रहा था। एनी बेसेंट ने गरम दल और नरम दल को कांग्रेस के मंच पे पुनः एक साथ लाने का प्रयास भी किया। दिसंबर 1916 ईस्वी में मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों लखनऊ में वार्षिक अधिवेशन में शामिल हुए और यहीं पे समझौता हुआ है। यह समझौता लखनऊ समझौता या कांग्रेस लीग योजना के नाम से प्रसिद्ध है। 1916 ईस्वी के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार जी द्वारा की गई थी। आगे का प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने निम्नलिखित में से स्वतंत्र समाचार पत्र पत्रिका के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर है डी मोतीलाल नेहरू। स्वतंत्र समाचार पत्र के संपादक मोतीलाल नेहरू थे। इस समाचार पत्र को मोतीलाल नेहरू ने 9 फरवरी 1919 को इलाहाबाद में प्रकाशित किया, लेकिन अंग्रेजों के दमन के कारण दो साल बाद इसे बंद करना पड़ा था। आगे के प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
अमृतसर में जलियांवाला बाग कुख्यात जनसंहार किस दिन को घटित हुआ? तो ये घटित हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में जलियांवाला बाग में डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में हो रही जनसभा पर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोलियाँ चलवाई थी। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार 379 व्यक्ति, कांग्रेस समिति के अनुसार लगभग 1000 व्यक्ति इसमें मारे गए थे। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत कला भवन कहाँ स्थित है? तो भारत कला भवन जो है ये बनारस में स्थित है। भारत कला भवन उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के प्रांगण में स्थित एक संग्रहालय है। यह भारत में प्रचलित लगभग सभी शैलियों के चित्रों का विशाल संग्रह है। भारत कला भवन की स्थापना राय कृष्ण दास ने सन 1920 में करवाई थी। याद रखिएगा कि भारत कला भवन जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1920 में हुई थी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। भारत के किस राज्य में, भारत के किस राज्य में सबसे बड़ी सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? इसका जो हमारा आंसर है वो है सी, राजस्थान में। भारत में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि राजस्थान में स्थित सांभर नामक झील में है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारत के भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है? तो इसका हमारा आंसर है सी, मुंबई में। मुंबई शहर में सबसे बड़ा, सबसे लंबा समुद्री पुल स्थित है या महिम महिमवे नदी पे स्थित बांद्रा वर्ली या राजीव गांधी सी लिंक है। यह पुल अरब सागर के एक हिस्से को बांद्रा से जोड़ता है और इसकी कुल लंबाई है छप्पन सौ मीटर। आगे अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। भारत का सबसे ऊँचा बाँध कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊँचा जो बाँध है वो है टिहरी बाँध। टिहरी बाँध भारत का सबसे ऊँचा तथा विश्व का आठवां सबसे ऊँचा बाँध है। यह भागीरथी नद पे नदी पर उत्तराखंड में बना है। इस बाँध की जल विद्युत उत्पादन क्षमता 1000 मेगावाट है। अगला प्रश्न, सूची ए को सूची बी के साथ मिलान कीजिए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर इसमें से हमें चुनना है। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो आंसर है हमारा ए, यानी पुलकिट झील कहाँ है? तमिलनाडु में। चिल्का झील उड़ीसा में, उलर झील कश्मीर में और सांभर झील कहाँ है? राजस्थान में स्थित है। आगे का प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
भौगोलिक इतिहास के अनुसार भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? तो भौगोलिक इतिहास के अनुसार भारत का जो प्राचीनतम पर्वत है वो है सी अरावली पर्वत। अरावली की अरावली की पहाड़ियाँ राजस्थान राज्य में या सबसे पुरानी चट्टानों से बनी हैं। इस पहाड़ी की सबसे ऊँची चोटी माउंट आबू पे स्थित गुरु शिखर है। इसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। अरावली के पश्चिम ओर से माही और लूनी नदी निकलती है। आगे के प्रश्न को देख लेते हैं हम लोग दोस्तों। निम्नलिखित स्थानों में से एमरेल्ड द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है। तो इसका हमारा जो आंसर है वो है डी, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को हम लोग जो है एमरेल्ड द्वीप समूह के नाम से भी जान, जानते हैं। भारत के सात केंद्र शासित प्रदेशों में से एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह को एमरेल्ड द्वीप समूह या पन्ना द्वीप समूह भी कहा जाता है। यह बंगाल की खाड़ी के दक्षिण में हिंद महासागर में स्थित है। अंडमान तथा निकोबार लगभग 300 छोटे द्वीपों का समूह है, जिसके कुछ ही द्वीपों पर आबादी है। अंडमान निकोबार की जो राजधानी है वो है पोर्ट ब्लेयर। राजधानियाँ भी जो दोस्तों बताऊँगी उसको ध्यान में आप लोग रखते हुए चलिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? तो भारतीय प्रायद्वीप की जो हमारी सबसे ऊँची चोटी है वो है अन्ना मुडी अन्नाईमुडी। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊँची चोटी अन्नाईमुडी है, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ छियानवे मीटर है। यह अन्नामलाई की पहाड़ी पे स्थित है। अनाईमुडी तीन पहाड़ियों का केंद्र बिंदु, यहाँ से तीन पहाड़ी श्रृंखलाएँ तीनों दिशाओं में जाती हैं। दक्षिण की ओर इलायची की पहाड़ियाँ, उत्तर की ओर अन्नामलाई की पहाड़ियाँ तथा उत्तर पूर्व की ओर पालनी की पहाड़ियाँ जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों अब। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो है ग्रीनलैंड। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड। विश्व के प्रमुख बड़े द्वीप हम लोग जान लेते हैं कौन कौन से। सबसे बड़ा है ग्रीनलैंड, फिर उसके बाद है न्यू गिनी, उसके बाद है बोर्निया, फिर मेडागास्कर, फिर है मेफिन द्वीप, फिर सुमात्रा, उसके बाद सबसे आखिरी में होन्सू। ये याद रखिएगा दोस्तों, ये बहुत बार पूछा गया, मतलब इसमें तो मैंने सारे रिपीटेड क्वेश्चनों को डाला है। ये प्रश्न सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, ग्रीनलैंड। आगे का प्रश्न देखते हैं हम लोग।
निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी गैस वातावरण का महत्तम भाग है? तो इसका जो हमारा आंसर है वो है डी सॉरी दोस्तों सी नाइट्रोजन। वायुमंडल के संगठन में कई गैसों का योगदान होता है, जिसमें नाइट्रोजन 78.08 परसेंट पाया जाता है। उसके बाद ऑक्सीजन लगभग 20.95 परसेंट की मात्रा में सर्वाधिक होता है। हमारे वायुमंडल में अन्य गैसें कौन कौन सी है? Argon, carbon dioxide, neon, helium, methane, hydrogen, nitrous oxide, ozone, neon, krypton, xenon आदि सम्मिलित होती है। लेकिन इन सब में सबसे ज़्यादा सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है, लगभग 78.08 परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कौन से हैं? तो इसका हमारा आंसर बी सौर एवं पवन ऊर्जा। बहती वायु से उत्पन्न की गई ऊर्जा को पवन ऊर्जा कहते हैं। सौर ऊर्जा एवं वायु नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। पवन ऊर्जा बनाने के लिए हवादार जगहों पर पवन चक्कियों को लगाया जाता है, जिसके द्वारा वायु को गतिज ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। इस यांत्रिक ऊर्जा को जनरेटर की मदद से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है, जबकि सौर ऊर्जा सीधे सूर्य से प्राप्त की जाती है या धरती पे सभी प्रकार के जीवन का सहारा होती है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो इसका हमारा जो आंसर है वो है मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। सौर मंडल में मंगल ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में चौथा स्थान है और आकार में सातवां सबसे बड़ा ग्रह है। इस ग्रह पर आयरन ऑक्साइड की अधिकता के कारण पृथ्वी से देखने पर इसकी छवि जो है लाल दिखती है, जिसके कारण इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। मंगल ग्रह को युद्ध के भगवान के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, महाद्वीप जिसे the land of golden fleece के नाम से भी जाना जाता है, इसका हमारा आंसर होगा डी। ऑस्ट्रेलिया को the land of golden fleece के नाम से भी जाना जाता है। ऑस्ट्रेलिया को लघु महाद्वीप के भी नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है बुध। बुध सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह तथा यह सबसे छोटा ग्रह भी है। इसका कोई उपग्रह नहीं है। बुध ग्रह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी करता है। उसमें चुंबकीय क्षेत्र का होना इसका विशिष्ट गुण है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह पृथ्वी की अपेक्षा आकार में छोटा है? तो इसका हमारा आंसर है बी, शुक्र। बुध, शुक्र तथा मंगल पृथ्वी से छोटे ग्रह हैं, जबकि यूरेनस, नेपच्यून, शनि, बृहस्पति पृथ्वी से आकार में बड़े हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। संवैधानिक संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत आता है, तो इसका हमारा आंसर होगा ए, मौलिक अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार मौलिक अधिकार के तहत आता है। इसके अंतर्गत मौलिक अधिकारों को प्रतिवर्तित कराने का अधिकार उच्चतम एवं उच्च न्यायालय को है। मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होने पर अनुच्छेद 32 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय द्वारा रिट जारी किया जाता है। ये रिटें पांच प्रकार की होती है। पहला होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा होता है परमादेश, तीसरा अधिकार परीक्षा, चौथा प्रतिषेध और पांचवा उत्प्रेषण। अगला प्रश्न, भारत में भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है, तो ये उपलब्ध है पंचायती राज निकायों में। संविधान के तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें संशोधन ने पंचायतों को शक्ति प्रदान की है। उनके नियमित चुनाव होंगे तथा सभी स्तरों पर महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान आरक्षित होंगे। उनकी वित्तीय स्थिति सुदृढ़ करने के लिए राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भी किया गया है। यह राज्यपाल द्वारा गठित किया जाएगा। पंचायतों को ग्यारहवीं एवं बारहवीं अनुसूची में दिए गए विषयों पर कार्य की पूर्ण शक्ति होगी। ग्यारहवीं एवं बारहवीं अनुसूची में क्रमशः अट्ठाईस व अठारह विषय हैं। लोकसभा और राज्यसभा में महिलाओं के आरक्षण की व्यवस्था नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों। केंद्रीय सतर्कता आयु आयुक्त अपने पद पे बना रह सकता है। इसका हमारा आंसर है डी, चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले इसमें आ जाए। केंद्रीय सतर्कता आयोग एक बहुसदनीय निकाय है। इसमें एक केंद्रीय सतर्क सतर्कता आयुक्त और दो अन्य सतर्कता आयुक्त सदस्य के रूप में होते हैं, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश पे होती है। इस समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष के नेता और केंद्रीय मंत्री होते हैं। इनका कार्यकाल चार वर्ष या पैंसठ वर्ष होता है। इसकी स्थापना जो है केंद्र सरकार के विभागों के प्रशासनिक भ्रष्टाचार की जांच करने के उद्देश्य से की गई है। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। संविधान का बावना, बावनवा संशोधन संबंधित है तो ये दल बदल से संबंधित है। भारत का संविधान बावनवा संशोधन अधिनियम 1985 द्वारा यह व्यवस्था की गई थी कि यदि किसी संसद सदस्य या विधानसभा सदस्य दल बदल करता है या कोई निर्दलीय उम्मीदवार दल का सदस्य बनता है तो यह वह सदन का सदस्य होने के अयोग्य करार दिया जाएगा। अगला प्रश्न, किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती प्रणाली की अनुशंसा की है? तो ये होगा हमारा आंसर डी, बलवंत राय मेहता। बलवंत राय मेहता समिति का गठन पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत करने के लिए वर्ष 1956 में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में किया गया था, जिसने वर्ष 1957 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की तथा ग्रामीण स्थानीय शासन के लिए त्रिस्तरीय व्यवस्था ग्राम, खंड तथा जिला का सुझाव दिया था। आगे का प्रश्न देखते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा लाया गया था? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया था। संविधान में इस शब्द यानी समाजवाद का तात्पर्य यह है कि लोकतंत्रात्मक साधनों से समाज के समाजवादी लक्ष्यों की प्राप्ति करना। संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 की धारा दो से प्रस्तावना में शामिल किया गया। प्रस्तावना में प्रयुक्त आर्थिक न्याय पदावली में समाजवाद की अवधारणा अंतर नहीं अंतर्निहित है। आगे के प्रश्न देखते हैं हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय द हेग में है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हेग, नीदरलैंड में तीन अप्रैल 1946 ईस्वी को की गई है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के संविधान में पाँच अध्याय तथा सत्तर अनुच्छेद है। इसमें पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, जिनमें से प्रत्येक का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है तथा जिनमें से पाँच न्यायाधीश प्रत्येक तीन वर्ष के उपरांत अवकाश ग्रहण करते हैं। कोई भी दो न्यायाधीश एक ही देश के नहीं हो सकते हैं। आगे प्रश्न देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था कौन है? तो भारत में राष्ट्रीय आय का जो आकलन होता है वो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा किया जाता है। याद रखिएगा किसके द्वारा? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की जो स्थापना हुई थी वो 1951 में हुई थी। याद रखिएगा 1951 में केंद्रीय मंत्रिमंडल के सचिवालय में की गई थी। सीएसओ जो है योजना मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। सीएसओ राष्ट्रीय आय का अनुमान के लिए उत्पाद विधि, आय विधि तथा व्यय विधि अर्थात तीनों विधियों का प्रयोग करता है। अगला प्रश्न, अवमूल्यन का अर्थ होता है, अवमूल्यन का अर्थ होता है तो इसका अर्थ होता है अन्य देशों की मुद्रा की तुलना में घरेलू मुद्रा का मान कम करना। किसी देश के द्वारा अपनी मुद्रा की विनिमय दर में शेष विश्व के सापेक्ष जानबूझकर गिरावट, कमी लाना मुद्रा का अवमूल्यन कहलाता है। मुद्रा का अवमूल्यन सरकारों द्वारा अपने निर्यात को बढ़ाने तथा आयातों को हतोत्साहित करने के लिए अपनाया जाता है। भारत में मुद्रा का अवमूल्यन सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनचास में पौंड के सापेक्ष किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों अपने। नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? तो नाबार्ड की स्थापना हमारा 1982 में की गई थी। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड अधिनियम अधिनियम द्वारा 12 जुलाई, किस दिन? 12 जुलाई 1982 को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की गई, जो तात्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा 5 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को राष्ट्र को समर्पित किया गया था। अगला प्रश्न, प्रथम प्रथम राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट जारी की गई, तो ये जारी की गई थी सन 2002 में। योजना आयोग द्वारा भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट अप्रैल 2002 में जारी की गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो reserve of reserve bank of India की स्थापना 1935 में हुई थी। 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी, यानी रिजर्व बैंक की, और इसका राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। और सर ऑसबोर्न स्मिथ आरबीआई के प्रथम गवर्नर थे। आगे का प्रश्न देखते हैं। आयात निर्यात बैंक की स्थापना हुई, तो आयात निर्यात बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी बयासी के केंद्रीय बजट में भारत के निर्यात आयात बैंक की स्थापना की घोषणा की गई थी तथा वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इस बैंक का गठन किया गया। इसका उद्देश्य निर्यातकों एवं आयातकों को वित्तीय सहायता प्रदान कर विदेशी व्यापार का संवर्धन करना है। आगे का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। भारत में पहली जनगणना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों भारत में पहली जनगणना 1872 में हुई थी। भारत में जो जनगणना की शुरुआत थी वो 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई, लेकिन भारत में नियमित जनगणना की जो शुरुआत थी वो 1881 में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई। 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं जनगणना तथा स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा एकमात्र राज्य था जिसका वर्ष 2001-2011 के दौरान ऋणात्मक घातीय जनसंख्या वृद्धि दर थी? तो ये था नागालैंड। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार नागालैंड की जो दशकीय वृद्धि दर थी वो minus zero point six one रही। भारत की वार्षिक 1.97 से घट के 1.64 हो गई थी तथा दशकीय वृद्धि जो थी 21.57 से 17 1 17.7 परसेंट हो गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। आकाश का रंग नीला दिखाई देने का कारण है। तो प्रकाश का जो नीला रंग दिखाई देता है वो प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण होता है। नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय जब सूर्य की किरणें सर्वाधिक दूरी तय करती हैं तब प्रकाश का सबसे अधिक लाल रंग हमारे पास तक पहुंचता है। शेष रंगों का मार्ग में प्रकीर्णन हो जाता है और इसी कारण सूर्य हमें लाल दिखाई पड़ता है। हवा के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के परिणाम स्वरूप आकाश हमें नीला दिखाई देता है। अंतरिक्ष में जाकर देखने पे आकाश का रंग जो है काला दिखाई पड़ता है। अगला प्रश्न, किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाए, जब उसे पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाएगा। पृथ्वी तल से नीचे या ऊपर जाने पे गुरुत्व का मान कम होता है तथा पृथ्वी के केंद्र पे गुरुत्व का मान शून्य हो जाता है। अतः पृथ्वी के केंद्र पे वस्तु का भार शून्य होगा। पृथ्वी तल पे गुरुत्व का मान विषुवत रेखा पर न्यूनतम तथा ध्रुवों पर अधिकतम होता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। ट्रांसफर की खोज किसने की? तो ट्रांसफ-, ट्रांसफार्मर की जो खोज है वो माइकल फैराडे द्वारा की गई। किसके द्वारा? माइकल फैराडे के द्वारा ट्रांसफार्मर की खोज की गई है। ट्रांसफार्मर की खोज माइकल फैराडे ने की थी। यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करने वाला यंत्र है जिसके द्वारा प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी के विद्युत वाहक बल या वोल्टता को कम या अधिक किया जाता है। निम्न विभव की प्रत्यावर्ती धारा को उच्च विभव की प्रत्यावर्ती धारा में बदल सकती है। कौन? ट्रांसफार्मर। आगे के प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं दोस्तों। मलेरिया रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? मलेरिया रोग से कौन सा अंग? मलेरिया रोग से हमारा प्लीहा अंग जो है वो प्रभावित होता है। मलेरिया रोग से शरीर का प्लीहा अंग प्रभावित होता है। मरे, मलेरिया रोग जो है प्लाज्मोडियम नामक परजीवी प्रोटोजोआ की जातियों से होता है और इसका वाहक मादा एनोफिलीज मच्छर है। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं।
विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत कौन सा है? तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है आंवला। विटामिन सी का आंवला में विटामिन सी की मात्रा लगभग 600 से लेकर 700 mg प्रति 100 ग्राम तक 100 ग्राम में पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा नहीं है? तो वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है बी एंड सी, क्योंकि विटामिन बी और सी जो है जल में घुलनशील होते हैं तो तथा अन्य विटामिन जो है वो वसा में घुलनशील है। याद रखिएगा विटामिन बी और सी किसमें घुलनशील होता है? जल में। और vitamin D A, vitamin D K और ए जो है ये तीनों किसमें है? ये वसा में घुलनशील है। अगला प्रश्न, रक्त समूह ओ कहलाता है तो रक्त समूह ओ जो है सार्वजनिक दाता कहलाता है तथा रक्त समूह ए बी को सार्वजनिक ग्राही कहा जाता है। याद रखिएगा रक्त समूह ओ को सार्वजनिक दाता तथा रक्त समूह ए बी को सार्वजनिक ग्राही कहा जाता है। रक्त समूह की खोज सन 1900 में लॉर्ड कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। अगला प्रश्न, मानव शरीर का रक्त बैंक कहलाता है तो मानव शरीर का रक्त बैंक कौन कहलाता है? प्लीहा। प्लीहा या तिल्ली सभी कशेरुकी प्राणियों में पाया जाता है। यह लाल रक्त कणिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है, जिस कारण इसे मानव शरीर का रक्त बैंक कहा जाता है और यह पेट में स्थित होता है। आगे का प्रश्न, घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? तो घाव के अध्ययन को हम ट्रोमेटोलॉजी कहते हैं। घाव का अध्ययन ट्रोमेटोलॉजी कहलाता है। ओंकोलॉजी कैंसर का अध्ययन तथा डर्मेटोलॉजी में त्वचा का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न, विटामिन ई से संबंधित कौन सा रासायनिक पदार्थ है? तो विटामिन ई से संबंधित है हमारा टोकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। इसे बांझ रोधी विटामिन भी कहते हैं। इसकी कमी से जनन क्षमता में कमी आ जाती है। मुख्यतः दूध, अंकुरित गेहूं, हरी सब्जियों में पाया जाता है। दोस्तों ये था मंडी परिषद परीक्षा के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि मंडी परिषद की परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। इसको आप लोग अच्छे से ध्यान से तैयार कीजिएगा क्योंकि अब सिर्फ तीन दिन ही बचे हैं परीक्षा के लिए। दोस्तों अगर आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।